Welcome to Siddiqui's classes. आज का टॉपिक है हमारा parturition. तो पहले हिंदी में देख लेते हैं parturition क्या होता है। जब बेबी होता है, जब मदर के यूटेरस से निकलता है, डिलीवरी होती है, तो उस प्रोसेस को हम parturition कहते हैं, डिलीवरी होने को। Parturition is a act of expelling, expelling means निकलता है, the full term young one, जब बेबी पूरा बन जाता है, from the mother uterus, mother uterus से निकलता है baby at the end of gestation, gestation के एंड में। तो अब सवाल आता है ये gestation क्या है। gestation एक प्रोसेस है जो नाइन मंथ का होता है। इस प्रोसेस में ये पूरा मतलब जो बच्चे बेबी होता है उसके ऑर्गन वगैरह सब डेवलपमेंट होना, ये सारा हमारा gestation में आ जाता है। तो है parturition is a act expelling the full term young one from the mother uterus. मतलब parturition एक वो प्रोसेस है जिसमें बेबी निकलता है पूरा डेवलपमेंट होकर, जब वो पूरा बन जाता है मदर के यूटेरस से, एंड ऑफ the gestation, जब gestation पीरियड जो होता है उसका एंड हो जाता है। The signal for parturition originate from the fully developed fetus. ये कह रहे हैं सिग्नल मिलते हैं जब parturition होने के लिए सिग्नल मिल ओरिजिनेट होने लग जाते हैं, जब जो हमारा फीटस है, फीटस यहाँ बेबी को ही कहा गया है, जब वो क्या हो जाता है पूरा डेवलप हो जाता है, which induce middle uterine contraction called fetal ejection reflex. मतलब जब फीटस हमारा पूरा डेवलप हो जाता है तो वो इंड्यूस करता है कॉन्ट्रैक्शन। कॉन्ट्रैक्शन मीन्स इस वो कॉन्ट्रैक्शन वो इस तरह करना जैसे दिल धड़कता है उस टाइप में वो कॉन्ट्रैक्शन शुरू कर देता है, सिग्नल मिलने लग जाता है हमें parturition के। ये नाइन्थ मंथ के लास्ट में मिल। This triggers release of oxytocin from the maternal pituitary. Trigger means pain भी आता है, पेन भी होता है इसका एक मीनिंग कि मतलब जब दर्द होता है तो एक रिलीज होता है ऑक्सीटोसिन नाम का हमारा हार्मोन। जो हमारा ऑक्सीटोसिन होता है ये हमारा एक हार्मोन होता है जो हमारी बॉडी रिलीज करती है जब हमारा पेन होता है, from the maternal pituitary, pituitary से होता है ये release. Oxytocin stimulate the uterine contraction. Oxytocin क्या करता है, स्टिमुलेट करता है कि यूटेरिन को बोलता है कि क्या तुम कॉन्ट्रैक्शन करो। This provide force to expel, और जब वो कॉन्ट्रैक्शन होता है तो एक फोर्स होता है जो लगता है to expel the baby from uterus causing birth. मतलब जैसे ये हमारा ये यूटेरस हो गया इस टाइप में, तो ये जो बेबी होता है ये हेड हो गया, इस टाइप में ये जो बेबी है तो इस पे ऐसा फोर्स लग रहा है कॉन्ट्रैक्शन होके इस पे कि आउटसाइड को फोर्स लगता है, फिर क्या होता है, बर्थ हो जाती है। द यूटेरिन कॉन्ट्रैक्शन, ऑक्सीटोसिन के निकलने पे क्या होता है, हमारा यूटेरिन कॉन्ट्रैक्शन करता है और कॉन्ट्रैक्शन से एक हमारा एक फोर्स उत्पन्न होता है, जिस फोर्स से बेबी क्या होता है, यूटेरस से बाहर निकल जाता है, जिसको हम बर्थ कहते हैं। And second last point is the forceful the forceful muscular contraction of the uterine wall leading to parturition are called labour. मतलब जो फोर्सफुल एक मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन हो रहा था उसमें यूटेरिन की जो वॉल्स थी, इन वॉलों में भी ये जो वॉल थी इसको धक्का मार रही थी, ये कहाँ तक ले जाती है हमारे कॉन्ट्रैक्शन को, parturition तक ले जाती है, जिसको हम लेबर कहते हैं, या फिर तुमने सुना होगा labour pain.